तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हिंदी के पेपर के सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण संस्कृत गद्यांशों को और इनका अर्थ आपको कैसे अपनी बोर्ड एग्जाम की कॉपी पे लिखना है, सब कुछ आज की वीडियो पे आपको बताने वाले हैं। देख सकते हो पूरा बताएंगे कैसे ट्रिक से लिखना है जिससे ये एग्जाम में सात नंबर आपके एकदम फिक्स हो जाए, ठीक है। देख सकते हो। और ये दोनों गद्यांश, इन दोनों गद्यांशों का हल आपको कराएंगे इस वीडियो पे, ठीक है। इन दोनों गद्यांशों का हल पूरा आपको बताएंगे। और ये दोनों गद्यांश ऐसे गद्यांश है, देख सकते हो, ये पहला महामना विद्वान वक्ता वाला और दूसरा हंसराज हंसराजः तदैव परिस मध्य आत्मनः भागिने पाप हंस पोतकाय दुहित रच दुहितर मच्छत, ठीक है। ये दोनों जो संस्कृत गद्यांश पेपर में बार बार पूछे जाते हैं, तो आपको भैया इनको तैयार जरूर करना है, ठीक है। ये आएंगे पक्का, तो आपको इनको तैयार करना है पूरा। आज आपको बताएंगे कैसे ट्रिक से एग्जाम की कॉपी पे लिखना है। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलो वीडियो को शुरू करते हैं, ठीक है। तो यार अगर चैनल पे नए हो तो भैया सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को भी लाइक कर लेना, क्योंकि इसी तरह की इंपॉर्टेंट वीडियो हम लाते रहते हैं, ठीक है। तो देखो प्रश्न आपसे पूछा जाएगा प्रश्नोत्तर संख्या आठ का का कि दिए गए संस्कृत गद्यांशों में से किसी एक का ससंदर्भ हिंदी में अनुवाद कीजिए, जिसके आपको मिलेंगे सात नंबर। इन दोनों में से किसी एक का करना रहेगा, लेकिन दोनों इंपॉर्टेंट तो हम आपको दोनों करके बताएंगे, ठीक है। आपको करना क्या है, इसको गद्यांश जो संस्कृत का दिया गया है इस गद्यांश का संदर्भ लिखना है और इसका अनुवाद करना है। पढ़ो पहले तभी तो इसका कर पाओगे आप संदर्भ और इसका अनुवाद। संदर्भ लिखने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इसके पाठ का नाम पता होना चाहिए, ठीक है। तो महामना विद्वान वक्ता धार्मिको नेता पटुः पत्रकाराश्चासीत, ठीक है। अगर आप यहाँ से पढ़ोगे पहली लाइन में बता दिया महामना, अर्थात किस चैप्टर का है, महामना मालवीय चैप्टर का। किस चैप्टर का है, महामना मालवीय। तो आपको यहाँ पे पाठ का नाम पता चल गया, अब आप संदर्भ लिख पाओगे। अभी आपको अनुवाद लिखना भी पूरा बताएंगे, ठीक है। आप देखो सबसे पहले आपको लिखना कैसे है यहाँ पे। सबसे पहले यहाँ पे देखो आठवें के का नंबर पे पूछा गया है, तो बोर्ड की कॉपी पे पहले आपको इस तरह से लिखना है प्रश्नोत्तर संख्या आठ का का। देखो साइड पे तो सबको ही लाइन खींच लेगा, फिर इसके बाद यहाँ पे लिखना प्रश्नोत्तर संख्या आठ का का। अब यहाँ पे लिखना संकेत। संकेत क्यों लिखा जाता है, आपको दर्शाना होगा कि आप कौन सा गद्यांश हल कर रहे हो कॉपी पे। तो हम लोग ये वाला कर रहे हैं, तो पहले इसका एक दो अच्छा लिखना है आपको, जैसे महामना विद्वान, फिर डैश डैश करके लास्ट का स्वभाव एवं सीत, ठीक है। देख सकते हो हमने लिखा महामना विद्वान, फिर डैश डैश करके लास्ट का स्वभाव एवं शीत। इसी टाइप से आपको करना है, ठीक है। इतना हो गया। आप देखो अब यहाँ पर से पहला नंबर पूछा गया संदर्भ बताओ और अनुवाद लिखो। तो संदर्भ यहाँ पे कैसे लिखना है, प्रस्तुत संस्कृत गद्यखंड भी लिख सकते हो। देखो यहाँ पे जैसे संदर्भ में हमने लिखा प्रस्तुत गद्यखंड हमारी पाठ्य पुस्तक, आप यहाँ पे संस्कृत गद्यखंड में लिख सकते हो, क्योंकि ये संस्कृत का गद्य है ना, तो आप यहाँ पे लिख सकते हो प्रस्तुत संस्कृत गद्यखंड हमारी पाठ्य पुस्तक संस्कृत दिग्दर्शिका के महामना मालवीय नामक पाठ से उद्ग्रत है। उद्ग्रत भी लिख सकते हो या नामक पाठ से लिया गया है, जो आपको आसान लगे लिख देना कि प्रस्तुत संस्कृत गद्यखंड हमारी पाठ्य पुस्तक संस्कृत दिग्दर्शिका के महामना मालवीय नामक पाठ से लिया गया है या उद्ग्रत है। तो ये इस टाइप से आपको संदर्भ लिखना है, ठीक है। अब बात आती है इसके अनुवाद की, ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण इसलिए आपको कराए दे रहे हैं, ठीक है।
तो देखो पढ़ो, महामना विद्वान वक्ता धार्मिको नेता पत, पटुः पत्रकाराश्चासी, ठीक है। मतलब जो महामना मालवीय है ये एक विद्वान वक्ता है, धार्मिक नेता है, ठीक है, और एक पत्रकार भी है। तो इस टाइप से आपका यहाँ पे अर्थ लिखा जाएगा। देखो हमने लिखा कि महामना मदन मोहन मालवीय, इनका पूरा नाम जो महामना मालवीय है, इनका पूरा नाम है महामना मदन मोहन मालवीय, एक विद्वान वक्ता। देख सकते हो कहा गया ना, एक वक्ता है विद्वान, ठीक है। तो एक विद्वान वक्ता अर्थात भाषणकर्ता, धार्मिक नेता एवं कुशल पत्रकार थे। महामना मदन मोहन मालवीय एक विद्वान वक्ता, भाषणकर्ता, धार्मिक नेता एवं कुशल पत्रकार थे। यहाँ पे पढ़ लो, महामना मालवीय, इनका पूरा नाम याद रख लेना, महामना मदन मोहन मालवीय, ठीक है, महामना मदन मोहन मालवीय एक विद्वान वक्ता, धार्मिक नेता तथा एक सर्वश्रेष्ठ पत्रकार थे, ठीक है। परमस्य सर्वोच्च गुण, इनका जो एक सर्वोच्च गुण, एक मतलब जो सबसे अच्छा गुण था वो था जन सेवा आसीत, मतलब लोगों की सेवा करना, जन सेवा अर्थात लोगों की सेवा करना। तो यहाँ आगे हमने लिखा किंतु इनका सर्वोच्च गुण जन सेवा ही था, इनका जो सबसे अच्छा गुण था वो लोगों की सेवा करना था, ठीक है। फिर कहा गया यत्र कुत्रापि अयं जनानां दुःखितान् पीड्यमानाश्च पश्यत् तत्रैव सः शीघ्रमेव उपस्थिता सर्वविधं सह मन्यच अकरोत्, ठीक है। मतलब यदि कहीं, देखो यत्र कुत्रापि यदि कहीं भी, अयम जनान मतलब किसी भी जन अर्थात मनुष्य को दुखी देखते थे, पीड्यमा अर्थात पीड़ा में देखते थे, तो क्या करते थे, शीघ्र ही, बहुत जल्दी ही वहां पे उपस्थित होकर सभी विधियों से, सर्वविधम अर्थात सभी विधियों से उसकी सहाय सहायता यहाँ से पढ़ सकते हो, सहायता करते थे। मतलब कहा गया यदि कहीं भी कोई भी जन, जन का अर्थ कोई भी मनुष्य दुखी या पीड़ा में होता था तो वो वहाँ पे तुरंत, शीघ्र, शीघ्र का मतलब तुरंत वहाँ पर उपस्थित होकर सर्वविधम अर्थात सभी विधियों से उसकी सहायता करते थे। तो यहाँ पे पढ़ सकते हो, हमने लिखा कि जहाँ कहीं भी ये लोगों को दुखी एवं पीड़ित देखते थे वहाँ शीघ्र ही उपस्थित होकर सब प्रकार से उसकी सहायता करते थे। फिर कहा गया देखो आगे, प्राणी सेवा अस्य स्वभाव एवासीत, मतलब प्राणी की सेवा करना इनका एक स्वभाव था। तो ये इसका पूरा अर्थ है, देख सकते हो, फिर से पढ़ लो, अभी इस वाले का भी कराएंगे, ठीक है, हंसराज वाला। तो पढ़ो, महामना मदन मोहन मालवीय एक विद्वान वक्ता अर्थात भाषणकर्ता, धार्मिक नेता एवं कुशल पत्रकार थे, किंतु इनका सर्वोच्च गुण जनसेवा ही था। जहां कहीं भी ये लोगों को दुखी एवं पीड़ित देखते थे वहां शीघ्र ही उपस्थित होकर सब प्रकार से उसकी सहायता करते थे। प्राणियों अर्थात लोगों की सेवा करना ही इनका स्वभाव था। तो इस टाइप से आपको लिखना था, देख सकते हो, ठीक है। ये हुआ अभी पहले वाले गद्यांश का महामना विद्वान वक्ता वाला। आप दूसरा नंबर पढ़ लो, उसका भी करा दे, ठीक है, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, बहुत महत्वपूर्ण आ सकता है आपका, ठीक है। अगला नंबर देखो, अथवा वाला भी देख लो, हंस राजा तथैव परिस मध्य आत्मना। हंसराज अर्थात ये हंसराज वाले चैप्टर का है जिसमें हंसराज है, ठीक है। तो किस चैप्टर में, जातक कथा, किस चैप्टर में, जातक कथा वाले में।
ठीक है। और एक चीज़ ये भी जान लो, जातक कथा में भी कई भाग है, कोई उलूक जातकम है, कोई नृत्य जातकम, तो ये आपको पहचानना भी है। कहा गया हंस राजा तथैव परिस्मध्य आत्मना भागिने पाप हंस पोतकाय दुहित रक्षतम, ठीक है। मतलब जो हंसों के राजा है वो क्या कर रहा है, परिसमद अर्थात पूरी सभा के मध्य में भागिने, भागिने पाप, भागिना कहते हैं अपने भांजे को, भांजे को, ठीक है, हंस पोतकाय जिसका नाम है हंस पोतकाय, उसके साथ अपनी बेटी की शादी करा रहे हैं, ठीक है। मतलब जो हंसों के राजा है हंसराज, वो पूरी सभा के मध्य में अपने भांजे हंस पोतकाय से अपनी दुहित, दुहित का मतलब होता है पुत्री, अपनी पुत्री की शादी करा रहे हैं। मयूरो हंस पोतिकाय प्राप्य लज्जिता, मतलब जो मोर है वो भी इनसे शादी करना चाहता था, ठीक है, ठीक है। जो मोर था ये भी हंसराज की पुत्री से शादी करना चाहता था, लेकिन अब हंसराज ने क्या कर दिया, अपने भांजे से, भांजे हंस पोतकाय से अपनी पुत्री की शादी कर रही है, तो जिससे मोर क्या हुआ, लज्जित हो रहा है, ठीक है। तस्मात् स्नानात् पलायिता हंसराजो अपि रष्ट मांसा स्वग्रहम अगच्छत, ठीक है। जब ये शादी आदि हो जाती है तो सभी लोग क्या करते हैं, अपने स्थान की ओर पलायन करते हैं, और हंसराज भी क्या करते हैं, अपने ग्रह की ओर चले जाते हैं। तो ये जो है आपका देख सकते हो मयूर हंस, ये आपका जो मयूर और हंस आपको मिलेंगे नृत्य जातकम में मिलेंगे, जातक कथा के नृत्य जातकम में। तो आप बताते हैं इसका संदर्भ और अनुवाद, ठीक है। सबसे पहले देखो इन दोनों में जो भी करना एक ही करना है, सात नंबर मिलेंगे एग्जाम में, एक ही करना, ठीक है। तो यहाँ पर से पहले पढ़ गया प्रश्नोत्तर संख्या आठ का, का संकेत लिखा, अगर ये वाला कर रहे हो तो इसका संकेत लिखना, ये वाला कर रहे हो तो इसका, इसका कर रहा है तो हंस राजा तदैव और डैश डैश करके लास्ट वाला सोग्राहम अगच्छत, हमने लिख दिया हंस राजा तदैव डैश डैश करके अगच्छत, ठीक है। संदर्भ पढ़ा प्रस्तुत गद्यखंड या प्रस्तुत संस्कृत गद्यखंड हमारी पाठ्य पुस्तक संस्कृत दिग्दर्शिका के जातक कथा पाठ के नृत्य जातकम नामक शीर्षक से लिया गया है या उद्ग्रत है। फिर बात आएगी अनुवाद की, तो अनुवाद में देख सकते हो हंसराज की जो पूरी सभा के मध्य बैठे थे, तो पढ़ो हंसराज ने उसी परिषद या सभा में उपस्थित अपने भांजे हंस कुमार को अपनी पुत्री दे दी। देख सकते हो हंसराज ने क्या किया, उसी सभा परिसमद अर्थात पूरी सभा के मध्य में अपने भांजे, भागिने का मतलब भांजे हंसपोत का है जिसका नाम क्या है, हंसपोत का है, उसको अपनी दुहित अर्थात पुत्री दे दी। तो हंसराज ने अब उसी परिषद या सभा में उपस्थित अपने भांजे हंस कुमार को अपनी पुत्री दे दी, अर्थात उनसे शादी करा दी। मोर हंसराज की पुत्री को ना पाकर लजाया, क्योंकि मोर भी शादी करना चाहता था लेकिन वो नहीं पा पाया, तो इससे क्या हुआ, वो लजाया अर्थात लज्जित हो गया, अर्थात लज्जित होकर उस सभा को छोड़कर भाग गया। हंसराज भी खुशी खुशी अपने घर की ओर चले गए। तो ये है इसका अनुवाद, ये है संदर्भ, इसी टाइप से आपको लिखना है। और ये दोनों जो आपको बताए हैं दोनों बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण एग्जाम में आ सकते हैं, तो आपको इनको तैयार भी कर लेना है, ठीक है। तो भाई वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर लेना और स्क्रीनशॉट ले लो, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि इसी तरह के महत्वपूर्ण वीडियो हम लोग लाते रहते हैं, ठीक है। तो सब्सक्राइब कर लो जल्दी से, अपने दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर करना।